हलो दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूँ हमारे चैनल वर्ल्ड वाइड अफेर्स में चलिए शुरू करते हैं अब जो हाल में यह ताजा खबर निकल के सामने आई है वो यह आई है कि बेटेन के परधान मंतरी जो एक फिमेल है महिला है जिनका नाम लिच्ट्रस है उन्होंने अपनी पॉस से इस्तिफा दे दिया है सिरफ 45 दिन बाद आज 46 दिन है लास्ट डे उन्होंने अपना इस्तिफा दिया था यानि 20 अक्टूबर 2022 को उन्होंने अपना इस्तिफा दे दिया है और मैं आपको उसकी वीडियो फोटेज भी दिखाऊंगा चलिए इस मुद्धे पे बात करते हैं और इस पूरी घटना करम को आगे बढ़ाता हूँ मैं तो उसके अंदर तीन पात रहें दोस्तों पहले है रिशी सुनक जी दूसरी है सोयला तीसरी है लिस्ट्रस जो मैं आपको बता चुका हूँ जिन्हों ने इस्तिफ़ा दिया है तो आप मेरे साथ बने रहीएगा और मैं आपको हमारे चैनल पे ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आये हैं तो ऐसी informative and knowledgeable वीडियो लेने के लिए प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दिये जएगा और मैं आपका बहुत आभारी रहूँगा चलिए जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए मैं आगे बढ़ता हूँ अब ये लिस्ट्रस कोन है जैसे मैंने आपको पहले बताई दिया ये UK की प्राइम निस्टर है अब जब ये खड़ी हुई थी प्रतीदवंदी बनकर रिशी सुनक की रिशी सुनक बहुत ही परवल दावेदार बने जाते हैं तो जब Lich Trust खड़ी हुई थी बिटेन की परधान मंत्री बनने के लिए तो इनका direct जो competition था वो रिशी सुनक से था और रिशी सुनक जी के बहुत ही जादा जीतने के chances थे मैं आपको बताना चाहता हूँ रिशी जो सुनक जी है वो इंडियन मूल के भारतिय मूल के इंडियन बिटेन की जो परधान मंत्री लिश्टरस थी इनको अपनी जो party है उसका नाम है conservative party वो उसके MLA के support की वैसे वो जीत गई उस वक्त जो प्रबल दावेदार थे जो बिटेन के परधान मंत्री बनने के लिए उनको रिशी सुनक को माना जाता था पर खैर जो भी हो जो लिखा होता है वही होता है तो 45 दिन के बाद इन्होंने लिश्टरस ने अपना इस्तीफा खुद ही दे दिया क्योंकि जिस चीज के लिए इन्होंने अपॉइंट किया गया था इन्होंने खुद अपने वीडियो में बोला है resign देते वक्त इस्तीफा देते वक्त कि मैं उसे पूर करनी पाए दूसरा इनके जो भी चाहने वाले थे जो भी इनके साथ थे जो भी इनके पार्टी में थे वो भी इनके विरोध में हो रही थे आपोजिशन पार्टी तो हो हो लेकिन इनकी जो खुद की पार्टी में थे वो भी अपोज हो रहे थे और उसके अलावा इनका जन बिटेन में कभी नहीं आया है 40 साल लास 40 साल के अंदर कर पॉंड की हाला देखी जाए बिटेन के पॉंड की हाला देखी जाए यूएस से के डॉलर से तो बहुत ही जादा नीचे आ गई है और उस वक्त रिशी सुनक जी ने कहा था एक बात कि आप जो वादे कर रहे हो आप पूरे नहीं कर पाओगे यह परियोगी कहानियों में फेरी टेल्स में अच्छा लगता है पर उनको यह बात अच्छी लगी नह उन्हें यह बात मानी नहीं अब हाल में इतना विरोध होने के बाद जब उन्होंने हार मान ली कि उनका कोई भी आइडिया इंप्लिमेंट नहीं हो रहा है लिस्ट रस जी का तो उन्होंने खुद चल कर आगे आकर खुद अपने मूंसे का है कि मैं जिस कारे को करने आई थ तब तक में रहूंगी और मैं आपको वीडियो फूटर्स भी दिखाऊंगा तो इसलिए करप्या वीडियो में बने रही हैगा और इंटरनेशनल लेवल पे वर्ल लेवल पे जो भी चीज़े हो रही है उसका परभाव बिटेन पे भी पढ़ रहा है बिटेन भी से अच्छूता तो रहा नहीं है तो लिश्टरस ने अपने सारे आइडिया इंप्लीमेंट किये पर कोई भी आइडिया उनका सक्सेस्फुल हुआ ही नहीं उसकी वैसे उनको भारी विरोत का सामना करना पड़ रहा है उसके अलावा एक चीज और सुर्ख्यों में आरी है लिश्टरस की लिश्टरस की तुलना एक पत्ता गोभी से करी जा रही है एक चैनल है जिस पे लिश्टरस की तुलना पत्ता गोभी से करी जा रही है और उसमें ये कमपेटिशन हो रहा है कि दोनों में से कौन जल्दी स यानि पत्ता को भी जल्दी सुकती है या लिस्टरस जी स्तीफा जल्दी छोड़ती है और यह पोल चल ली रहा था और लास्ट डे यानि 20 अक्टूबर 2022 को लिस्टरस ने इस्तीफा दे दिया तो आपको कारण पता लग गया लिस्टरस ने इस्तीफा खुझ चल के दिया और म प्टु इकाम प्रीटी के चाहिंगा हॉ ऑड़ा से ड bou pragmaticर को सबीद Ni30 कि अघाटी को अविसर, है को सबुए अजी इनने जज़ा पर poorly पाढ है G Score Si לא किपना हम आी उनका आप ओ schedul ने असलिण सreन स्वेय का का गाया, का किस अपन Rights Is तो आप आपने वो वीडियो देखे लिए दोस्तों आप उसा कारण भी पता लग गया कि लिश्टरस अपने जो आइडियास थी वो इंप्लिमेंट करनी पा रही थी और उसके उपर से भारी विरोध हो रहा था तो उसनोंने इस्तीफा दे दिया तो स्टार्टिंग के वीडियो मैंने आपको बताया था इंप्रूब होगी तो इन स्टूडेंट के लिए खैर आगे बढ़ते हैं तो दूसरे नंबर पे जो पातर इस घटना क्रब में आता है उनका नाम है सुएला जी ये कौन है ये बिटेन की होम मिनिस्टर थी इन्होंने भी इस्तीफा दे दिया अब इन्होंने भारत के खिलाफ बोला था इन्होंने कारण के इसका रीजन क्या कि इन्होंने इस्तीफा दे दिया इनको भारी विरोध का सामना करना पड़ रहा था सबसे पहली चीज़ तो इन्होंने भारत के खिलाफ बोला था अब इन्होंने बोला क्या था, इन्होंने बोला था कि भारतिय लोग, इंडियन लोग, हमारे बिटेन में आके बहुत जादा over stay करते, यानि वर्क वीजा पे जाते हैं, या कोई student वीजा पे जाता है, तो आते एक मेने के वीजा के लिए हैं, लेकिन रुपते एक मेने से आये थे तो उन्होंने भारत के साथ free trade agreement किया था तो उन्होंने कह दिया किनोंने सुएला जी ने जो उस वक्त home minister थी बिटेन की उन्होंने ये कह दिया कि भारत की बिटेन की सबसे बड़ी गलती होगी अगर भारत के साथ free trade agreement करेंगे तो और तीसरी सबसे बड़ी गलती करी कि उनोंने अपना personal email करने की बचाए अपना professional email यूज करके अपने ही party के MLO को जवाब दे दिया कि मैंने जो बोला है यानि free trade agreement करना बिटेन का भारत के साथ बहुत बड़ी गलती होगी और उसके खिलाफ बोला था ये overstay करते हैं मैं इस बात से तवज्जो रखती हूँ मैं इस बात से सहमती रखती हूँ तो ये बात आगई notice और उसकी वज़े से list trust ने काफी विरोध हुआ इनोंने अपने office में बुलाया ये मैं अपनी मर्जी से नहीं कह रहा हूँ ये media के sources है बेटेन के वहां की news के साब से उनोंने उनको office में बुलाया तीकी बहस हुई उसके बाद कुछ घंटों बाद इनोंने इस्तीफा दे दिया सुएला जी ने उसका खामियाज तो भुगतना पड़ेगा अगर भारतियों की बिस्ती करेंगे और हमारे department इंडिया ने भारत ने reply करते वे कहा कि अगर आपको कोई problem थी जो लोग overstay करते हैं तो आपको हमें बताना चीए था लेकिन आपको free trade agreement के बारे में बोलनेंगी क्या जुरूरत थी तो बहुत ज़्यादा इनका भी विरोध हुआ तो इन्हों ने भी स्तीफा दिया तो सबसे पहले स्तीफा दिया सुयला जी ने इस घटना क्रम में दूसरे नंबर पे स्तीफा दिया बिटेन की परधान मंत्री लिष्टरस ने कब दिया 20 October 2022 को और आपने वो वीडियो देखी लेई है तो दोस्तो मैंने आपको तीन पात्रों के बारे में बता दिया सबसे पहले लिष्टरस दूसरा रिशी शुनक जी और तीसरे मैंने आपको बता दिया सुयला जी Home Minister of Britain ग्रह मंत्री बिटेन की तो पहला कारण लिष्टरस ने स्टीफा दे दिया कारण उनको expectations जो थी उनकी party की उनकी country की और उनका जो विरोध हो रहा था वो पुरी नहीं कर पा रही थी तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि उन्होंने खुझ चल के आके सविकार कर लिया और 45 days के अंदर अपना स्टीफा दे दिया दूसरे नंबर पे जो आते हैं जो उनके कटर प्रतीदवन्दी थे रिशी सुनक जी जो प्रबल दावेदार थे तो उसका भी मैंने आपको बताया कि उस वक्ते उरोनों ने जो कहा था वो सही हुआ और वो भारतिय संस्कृति को बढ़ावा देते हैं रिशी सुनक जी और य और बिटेन के परधानमंत्री बने ताकि हर भारति को गरव हो कि भारतिय मुल्का नागरिक बिटेन का परधानमंत्री बनाए खेर देखते हैं फीचर में क्या होता है हमारी विशेज उनके साथ हैं तीसे नंबर पे जो आते हैं आती हैं वो हैं बिटेन की होम मिनिस्टर उनका भी स्टीफा आ चुका है उनका कारें भी मैंने आपको बता दिया कि उन्हें इस्टीफा क्यों दिया और उन्हें भारत के खिलाव बोला था फ्री ट्रेड एग्रिमेंट के खिलाव बोला था और भारत के नागरिकों के लिए और स्टे करते हैं ये बोला था और इनक इन की home minister थी, उनका full name क्या था, surname क्या था especially तो उनका full name है Suela Braverman, Braverman इस surname, उनका surname Braverman है, तो यह जनलनोलेस का question था, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो please और आप हमारे चैनल पर पहली बारे हों तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजएगा आपके मोटिवेशन की वज़े से ही हम वीडियो बनाते हैं और मैं आपसे वादा करता हूँ मैं ऐसी ही knowledge, informative और आपको education देने वाली वीडियो लाता रहूँगा मुझे आपके comment section में आपका comments का इंतजार रहेगा और इस वीडियो में मैं target रख रहा हूँ 50 likes का अगर 50 likes आ जाते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा Thank you so much and I wish you have a nice day, happy and nice life Thank you, bye bye